आप सुन रहे हैं गौरापन शिवानी जी का प्रसिद्ध उपन्यास कालिंदी। आज सुनिए कालिंदी का भाग छः। पर कालिंदी जिससे पूछना चाहती थी, वही उससे एक दिन फिर अचानक टकरा गया। वो उस दिन मामा के साथ घूमने नहीं गई थी। उनके पैर में हल्की मोच आ गई थी। पहले उसने मामी को साथ चलने के लिए मनाया, पर वो भी अलसा गई तो अकेले ही निकल गई। ऊंची चढ़ाई पार कर वो सर्किट हाउस के नीचे के लॉन पर उतरती पुराने गिरजाघर तक चली गई। यहाँ वो दोनों मामाओं के साथ बचपन में कितनी ही बार घूमने आई थी। गिरजा ठीक वैसे का वैसा ही धरा था। चौड़ी सीढ़ियों पर बिखरे दाड़िम के फूल, जिन्हें पेरूल की सूखी डंडियों से जोड़ छोटा मामा उसके लिए गुड़िया के पलंग बनाता था। कभी गोल गोल मोड़ पैरों के झंवर। नीचे फैले कुष्ठाश्रम के टीन के बैरक और दूर दूर तक फैली विनायक मुक्तेश्वर की चोटियों पर चमकती बत्तियां। पर्वतों के बीच अग्नि सेतु सी बन गई जंगली आग को वो एकटक देखने लगी। ये आग उसके लिए अनचीनी नहीं थी। प्रायः ही तो पहाड़ के वन संरक्षक पतरौल पर्वत सीढ़ियों को ऐसे असंख्य अग्नि किरीटों से भर देते थे। दूर से आ रहे पहाड़ी ढोल दमामे की वो चिर परिचित धुन, जाग जा भूतणी झकुले चिथड़ी, जाग जा भूतड़ी झकुले चिथड़ी, अर्थात हे भूतनी जाग जाग, तेरे झकड़े की चिथड़ी लटक लटक जाए। कभी कभी रात को छोटा मामा उसे डराता, चढ़ी सुन, भूतों की बारात जा रही है, सुन सुन, और वो डर कर मामा से लिपट जाती। सहसा न जाने किस अदृश्य पगडंडी से कूद वो हंसता उसके सामने खड़ा हो गया था। फिर उन्हीं चार विस्मृत स्वरचित पंक्तियों से उसे खित्त से हंसा गया था, जिन्हें वो बार बार दोहरा वो उसे बचपन में चिढ़ाता था। कालिंदी पंत देखने की संत, आग की चुड़कंत, हृदय में बसंत। यहाँ क्या कर रही है तू? चल आज भी तुझे अपने रथ में घर छोड़कर आऊं। सामने सड़क पर खड़ी कर आया हूँ। सांझ हुआ ही है, जानती नहीं? पहाड़ की सांझ और पहाड़ की लड़कियां समय से पहले ही जवान हो जाती हैं। तूने मुझे सड़क से कैसे पहचान लिया बिरजू? आ बैठ, उसने हंसकर कहा। हाथ में सूखी पत्तियां झाड़ उसके बैठने के लिए जगह बना दी। तुझे नहीं पहचानूंगा? अरे तुझे तो मैं आंखों पर पट्टी बंधे रहने पर भी त्रिकालदर्शी जादूगर की तरह पहचान सकता हूँ। चल उठ, अब बैठने का वक्त नहीं है। नहीं, मैं तब तक नहीं उठूंगी जब तक मुझे अपने बारे में सब कुछ नहीं बता देगा। मैं तेरे मुंह से सब सुनना चाहती हूँ बिरजू, और किसी से नहीं। मैं जानती हूँ तू मुझसे कभी झूठ नहीं बोल सकता।
पूछ। वो सीढ़ी पर एक पैर धर उसी पर कोहनी टेक हंसता खड़ा हो गया। क्यों सब लोग तुझे भाई का हत्यारा कहते हैं? क्यों तेरे तस्कर होने की बातें कर तुझे बदनाम करते हैं? क्यों लछुआ भंडारी की बेटी? फिर उसका चेहरा लाल पड़ गया। अपना अधूरा बदनाम प्रश्न उसने कंठ ही में खींच लिया। अच्छा, वो हंसकर उसके पास बैठ गया। अरे वाह! फिर उसने दोनों नथुने मूंद भावावेश में आंखें बंद कर लीं। लगता है चोवा चंदन के कुंड में कई डुबकियां लगाकर आई है तू चढ़ी। बाप कसम, लग रहा है किसी ने पूरे मैसूरी अगरबत्ती के बंडल में ही जलती माचिस लगा दी है। चल अच्छा ही हुआ, चंदन विष व्यापे नहीं लिपटे रहे भुजंग। कम से कम तुझे तो मेरा विष नहीं व्यापेगा री चढ़ी। चुप कर बिरजू, बता जो बात लोग तेरे लिए कहते हैं वो क्या सच है? गिरजे के अर्ध चक्राकार अहाते को डूबते सूर्य की रक्तिम आभा प्रतिक्षण गिरगिटी रंगों में रंगती चली जा रही थी। दूर कोई बंशी बजा रहा था। वही चिरपरिचित करुण पहाड़ी धुन दोनों को एक साथ बचपन की उस देहरी पर खींच ले गई जहां न कपट था न दुराव छिपाओ, जहां दोनों एक साथ फिर हाथ में हाथ बांधे कालिंदी के ननिहाल के पथरीले पट्टांगण में बैठे पहाड़ का प्रिय नर्सरी राइम गा रहे थे। चल चल चमेली बाग में मेवा खिलाऊंगी, मेवे की चादर फट गई दर्जी बुलाऊंगी, दर्जी की सुई टूट गई लुहार बुलाऊंगी। जब बिरजू की कहानी सुनी तो उसे लगा दर्जी की सुई सचमुच ही टूट गई है, अब उसकी फटी चादर कोई नहीं सिल सकता। अच्छा है चढ़ी, जो आज तू इस एकांत में मिल गई, कोई तो मिला हुंकारा देने वाला। आज तक किसी से कहता भी तो कौन मेरी बात का विश्वास करता। उनके लिए तो मैं भाई का हत्यारा हूँ, मक्कार गुंडा लोफर। तुझसे कसम खाकर कहता हूँ चढ़ी। उसने फिर भावावेश में आकर कालिंदी के दोनों हाथ पकड़ लिए। मैंने गिरुआ की हत्या नहीं की। हम दोनों शिकार खेलने ही काला ढूंगी के जंगल में गए थे। शिकार ढूंढते ढूंढते न जाने कब तराई के बियाबान जंगल में उतर भटक गए। जेठ का महीना था और तराई की गर्मी भूख से आंतें कुलबुला रही थी, प्यास से जीभ तालू से चिपकी जा रही थी, कहीं पानी का नामो निशान नहीं। तभी वो मनहूस झील दिख गई। हमने पहले तो जी भर पानी पिया, फिर गिरुआ ने कहा, चल रे बिरजू नहा लें, कैसा ठंडा पानी है, सब थकान दूर हो जाएगी। तब क्या पता था उसे झील नहीं उसकी मौत बुला रही है। हम बड़ी देर तक तैरते रहे। गिरुआ तैरता तैरता बहुत दूर तक चला गया। मैंने चीख कर कहा, लौटा गिरू, कभी कभी इन पहाड़ी झीलों में बड़े जानलेवा भंवर होते हैं, कैसे कैसे सदे तैराक को भी टांग पकड़कर लट्टू सा घुमा देते हैं। पर वो नहीं माना और फिर अचानक चीखा, अरे बिरजू मुझे कोई खींच रहा है रे, मुझे बचा ले बिरजू। मैं तैरता गया, उसे किनारे तक खींच कर भी लाया, पर घंटों पानी निकाल उल्टा सीधा कर अपनी सांस उसके मुंह में डाल कर भी मैं उसे बचा नहीं पाया। लगता था उसके प्राण झील में ही निकल चुके थे।
सारी रात मैं बैठा रहा, फिर जब देखा उसमें जीवन का कोई चिन्ह नहीं है और उस बियाबान जंगल से उसकी छः फुटी लाश को कंधे पर लटका किसी बस्ती में पहुंचना मेरे लिए असंभव है, तो मैंने राम का नाम लेकर उसकी देह उसी झील में प्रवाहित कर दी। यहाँ आकर मैंने बिरादरी में सब बातें सच सच बता दी थीं, पर हमारे पहाड़ी धर्मध्वज लाठी लेकर मुझे मारने खड़े हो गए। अरे हत्यारे, मौसी की घरकुड़ी लटपटी अर्थात जायदाद हथियाने भाई को मार नदी में डुबो आया। ब्राह्मण की गतक्रिया किए बिना ही उसे प्रेत योन में भटकने छोड़ आया। वो तो प्रेत योन में नहीं भटका होगा चढ़ी, तब से मैं बराबर जीते जी प्रेत योन में भटक रहा हूँ। उसकी दीर्घ श्वास देवदारी बयार में खो गई। और लछुआ भंडारी की बेटी को लेकर जो सब कहते हैं वो भी झूठ है क्या? मत पूछ चढ़ी, मत पूछ, मैं तुझसे झूठ नहीं बोल सकता। तो क्या ये बात सच है? वो एक क्षण को गूंगा बन गया, फिर रुधे कंठ से उसने अपना जघन्य अपराध स्वीकार कर लिया। मैं जब मुंबई गया तो एक हेल्थ क्लब में काम करने लगा था। थोड़े ही दिन में मेरी कायाकल्पी मालिश की सुख्याति पूरे शहर में फैल गई। बड़े बड़े सेठ साहूकार, बड़ी बड़ी फिल्मी हस्तियाँ, राजनीतिज्ञ मुझे घरों में बुलाने लगे। मैं एक एक मालिश के पाँच सौ रुपये लेता था, कभी एक एक हज़ार। जैसा ग्राहक वैसी फीस। वहीं से मैं फिर एक सेठ की रक्षिता के पंगु बेटे की मालिश को जाने लगा। थोड़ी देर को वो चुप हो गया, फिर स्वयं ही उसने टूटे सूत्र को थाम लिया। उसके पोलियोग्रस्त पंगु बेटे को तो मैंने ठीक कर दिया, पर मैं खुद पंगु बन गया। असगरी नाम था उसका, बहुत बड़े कोठे की मैडम थी। कई बार पुलिस छापे मार चुकी थी, पर उसकी पहुंच बहुत ऊंची थी। यहीं मेरा विनिपात हुआ चढ़ी, सच कहता हूँ चढ़ी। जी में आता था अपनी वो घिनौनी ज़िंदगी ख़त्म कर दूँ। वही करने एक दिन गया हाजी अली की मज़ार। वहीं एक मलंग फ़कीर मिल गया। उसने मुझे देखते ही खुली किताब सा बाँच लिया। बोला, जा किसी नादान मासूम लड़की से शादी कर ले, तेरी बीमारी का एक यही इलाज है। पर कौन देता मुझे अपनी नादान मासूम लड़की? मैं मरने ही पहाड़ आया था, किसी को मारने नहीं। मैं शायद पागल हो गया था चढ़ी। किसी भी कीमत पर मैं अपनी बीमारी से छुटकारा पाना चाहता था। बस अब और कुछ मत पूछ चढ़ी, चल तुझे घर छोड़ दूँ। कालिंदी ने ना कुछ पूछा ना कहा। वो अकेली ही उठकर तेजी से चलने लगी। पीछे पीछे सिर झुकाए बिरजू चल रहा था और उन दोनों के पीछे डूबते सूर्य की रक्ताभ आभा। चढ़ी, तू मुझसे नाराज हो गई तो मैं कहाँ जाऊँगा? बोल, मेरा है ही कौन? जानता हूँ तू अब कभी मेरा मुंह भी नहीं देखेगी। घिन आ रही है ना तुझे? नहीं बैठेगी मेरी जीप में? उसकी करुण हंसी कालिंदी का कलेजा बींध गई। कैसा आश्चर्य था कि शैशव के उस विपथगामी साथी के दूधिया चेहरे को अभी भी वैसी ही सरल हंसी उद्भासित कर रही थी, निर्दोष, निष्कलंक, निर्मल। वो बिना कुछ कहे एक हाथ से जीप का द्वार पकड़ उसके पार्श्व में बैठ गई।
देख चढ़ी, उसने धीरे से कहा, तुझे मेरे साथ बैठे किसी ने देख लिया तो लोग दस बातें कहेंगे, पीछे बैठ जा। नहीं। उसका दृढ़ संक्षिप्त उत्तर एक बार फिर उस आनंदी सखा को पुराना बिरजू बना गया। शाबाश कामरेड, तभी तो मैंने तेरे लिए बरसों पहले एक कविता लिखी थी, कालिंदी पंत देखने की संत, आग की चुड़कंत, हृदय में बसंत। तीखे ढलान में जीप स्वयं ही ढुलकती जा रही थी। मैं कल जा रहा हूँ चढ़ी, नेपाल जाना है मुझे, फिर पाकिस्तान की सीमा पार कर माल पहुँचाना है। बड़ा जोखिम का काम सौंपा है बॉस ने, जरा सा भी चूका तो समझ ले, ठाएं ठाएं। ले आ गई तेरी पगडंडी, उतर जा चटपट। चलो किसी ने देखा नहीं। उसने हंसकर एक आंख बंद कर ली। वो उतर कर गई नहीं, निर्भीक तनी उसके सामने खड़ी हो गई। अब ये सब छोड़ दे बिरजू, प्लीज़। उसका गला रुंध गया। Okay okay madam, as you wish. Birju ने उसका हाथ थाम सिर झुकाकर पहले अपने माथे पर लगाया, फिर उसी नाजुक कर पृष्ठ पर अपने होंठ धर दिए, जैसे किसी प्राचीन मंदिर में प्रतिष्ठित अष्टभुजा की मूर्ति पर मत्था टेक रहा हो। हिमाच्छादित पर्वत श्रेणियों पर विदा ले रहा सूर्य मुट्ठी भर अबीर बिखेर गया था। गिरजे के इतवारी घंटे की गूंज के साथ दूर कड़कते बादलों का गर्जन तर्जन जैसे जुगलबंदी कर रहा था। वही पखावज तबले किसी दुगुन तिगुन चौगुन। धा तिर किट तट, धा तिर किट तट, धा तिर किट तत तूना कत्ता, ता तिर किट तट, ता तिर किट तट, ता तिर किट तत तूना कत्ता। वो कुछ कहती इससे पहले ही वो तेजी से जीप चलाकर अंधकार में खो गया। उसके ठीक दूसरे इतवार को तो अभागे की लाश अल्मोड़ा अस्पताल में पोस्टमार्टम को लाई गई थी। आंधी के वेग से जीप चलाने के लिए कुख्यात वो दुस्साहसी चालक पिथौरागढ़ के पास उसी के से दुस्साहसी किसी ट्रक चालक से आगे निकलने के प्रयास में जीप सहित जिस गहरी घाटी में गिरा, वहां से उसकी क्षत विक्षत लाश ही हाथ लगी थी। मामा ने आज तक कभी उसके कहीं जाने पर आपत्ति नहीं की थी, पर वो जब हाथ में गुलदस्ता लिए बाल्य सखा को अंतिम विदाई देने जाने लगी तो मामा ने ही मृदु स्वर में उसे टोक दिया था, वहाँ तेरा जाना ठीक है क्या चढ़ी? ये छोटा सा शहर है, लोग बेकार में तिल का ताड़ बनाएंगे। वही तो मैं भी इससे कह रही हूँ देवी, वहाँ इसका जाना ठीक नहीं होगा। अम्मा भी आकर खड़ी हो गई थी। पर कालिंदी का दृढ़ स्वर एकदम शांत था। मैं जाऊंगी मामा, बिरजू मेरे बचपन का साथी था, जाने से पहले एक मुझसे ही तो मिलकर गया था वो।
अस्पताल जाकर वो तीन घंटे खड़ी थी। पंचनामा, पोस्टमार्टम और ना जाने क्या क्या लिखत पढ़त के बाद स्ट्रेचर में बिरजू की कटी पटी देह बाहर लाई गई तो उसे लगा कि वो जोर से रो पड़ेगी। पर अद्भुत काठी की लड़की थी कालिंदी। होंठ काट कर उसने हृदय के वेग को संयत कर लिया। तीखी नाक के दोनों नथनों में रुई, शांत चमकते चेहरे पर न किसी चोट का निशान न विकृति। लग रहा था गहरी नींद में सो रहा है। एक क्षण को उसे लगा वो कफन फाड़ कर बैठ गया है और उसे चिढ़ा रहा है। कालिंदी पंत देखने की संत, आग की चुड़कंत, हृदय में बसंत। भीड़ का घेरा चीर वो मुरझाए म्लान पुष्प गुच्छ को उसकी छाती पर धर आई और तीर सी निकल गई। घर लौटी तो अम्मा का चेहरा फूला था। अबाध्य पुत्री ने उसका कहना नहीं माना, इससे वो आहत हुई थी। फिर भी उसने उसे नहाने भेज दिया। जा नहा ले, सिर से नहाना, मिट्टी छू कर आई है, नहा आ तो गंगा जल डालूं। बिरजू की आकस्मिक मृत्यु ने उसे अस्वाभाविक रूप से गुमसुम बना दिया था। न वो ठीक से खा रही थी, न घूमने जा रही थी। पहले नित्य दो बार बसंत मामा के यहाँ जाती थी, अब वो भी छोड़ दिया था। सरोज नित्य आती थी, पर वो उससे भी बहुत कम बोलती। उसकी क्रमवर्धमान अस्थिरता, चिंतामग्न मौन चेहरे की रेखाओं में काठिन्य की स्पष्ट छाप देख देवेंद्र मन ही मन उद्विग्न होने लगे थे। वो जानते थे कि कालिंदी बड़ी भावुक लड़की है। बचपन से ही वो बिरजू के साथ खेल झगड़ कर बड़ी हुई थी। फिर वो स्वभाव से ही विद्रोहिणी थी। समाज ने बिरजू को दूध की मक्खी सा निकाल दूर फेंक दिया था। इसी से वो उसके प्रति और भी संवेदनशील हो उठी थी। किंतु अन्नपूर्णा को पुत्री का यह अनावश्यक मातम एक व्यर्थ संदेश के नागपाश में बांधता जा रहा था। मंदिर से भी उसी के साथ लौटी, फिर गिरजाघर से दोनों को एक साथ लौटते भी उनकी पुरानी धोबिन ने देख लिया था। उसका घर वहीं पर था। अन्ना लली उस बुढ़िया ने फिर चट अपनी मंत्रणा की चेतावनी देने में विलंब नहीं किया था। उस हत्यारे करम जले के साथ चढ़ी लली को मत जाने देना कभी। वो तो अच्छा है मैंने ही देखा। ये अल्मोड़ा है लल्ली, यहाँ तो लोग ऐसी बातों से पेट भरते हैं, दाल भात से नहीं। अन्नपूर्णा का चेहरा उतर गया, पर वो एक शब्द भी नहीं बोली। धोबिन फिर उसके पास एकदम खिसक फुसफुसा कर कहने लगी, मेरी देरानी पियरी को तो तुम जानती हो, साली के मुंह में बवासीर है, एक बात में दस बातें जोड़ मोहल्ले भर में फैलाती रहती है। उस दिन करमजली आंगन में ही बैठी चावल फटक रही थी, मैं भी वहीं बैठी थी। झूठ क्यों बोलूं लली, मैंने भी देखा वो नासपीटा बिरजू दिन डूबे अपनी जीप में जा रहा था और बगल में बैठी थी हमारी कालिंदी लली। पियरी कहने लगी, ले एक के साथ तो मुंह काला कर उसे पहाड़ से ढकेली आया है, अब दूसरी को ढकेलने के लिए जा रहा है, वो भी तुम्हारी कोठी की कालिंदी लली।
अन्नपूर्णा का खून खौल उठा था। आने दो आज चढ़ी को, ऐसा भद्रा उतारेगी कि याद करेगी छोकरी। डॉक्टरनी क्या बन गई, हवा में उड़ने लगी। पहले घर आई बारात को लौटा दिया, हमने तो दहेज का इंतज़ाम कर ही लिया था, उससे तो मांगने नहीं गए। आखिर दस महीने गर्भ में रखा है उसे, उसे क्या कोई अधिकार नहीं है उसे लताड़ने का? देबू और शीला ने भी तो उसे सर चढ़ाकर ऐसा जिद्दी बना दिया था। वे दोनों तो सब सुनकर भी उससे कुछ कहने से रहे। दोनों हमेशा मुंह में दही जमाए बैठे रहते हैं। बादशाह की घोड़ी की लगाम अब उसे अपने हाथों में ही लेनी होगी। पर दिन डूबे जब कालिंदी घूमकर लौटी तो पुत्री का शांत क्लांत चेहरा देख उसे कुछ कहने का साहस नहीं हुआ। पवित्र गंगा जल सी स्निग्ध आर्द्र आंखें, होठों पर कृपण स्मित की रेखा, ललाट पर चिंता की सर्पिल रेखाएं। क्या हो गया था इसे? वैसे पुत्री से कुछ कहने सुनने का ऐसा सुअवसर उसे जुट नहीं सकता था। शीला की ममेरी बहन बहुत बीमार थी, उसे ही देखने देबू और शीला खाना खाकर ही निकल गए थे। रानी खेत से एक दिन में लौटना संभव नहीं होगा दीदी, हम कल सुबह की बस से ही लौट आएंगे, तुम चिंता मत करना, शीला कह गई थी। पूरे घर में माँ बेटी अकेली थी, फिर भी कई बार चेष्टा करने पर भी अन्नपूर्णा मुंह खोलकर पुत्री से कुछ कहने का साहस नहीं जुटा पा रही थी। कभी बड़े साहस से उसे पुकारती भी तो उसके आने पर स्वयं प्रसंग परिवर्तित कर लेती। क्या है अम्मा, क्यों बुलाया? कुछ नहीं, मिल गया। एकादशी की तिथि देखने पत्रा ढूंढ रही थी, वही पूछ रही थी कि तूने कहीं देखा? पर कालिंदी की मर्म भेदी दृष्टि अन्नपूर्णा को विचलित कर देती। माँ की आंखों में निविड़ जिज्ञासा की झलक देख वो समझ गई थी कि जननी का उद्वेगाक्रांत सूखा चेहरा कभी अकारण ही प्रच्छन्न क्रोध से तमतमा रहा है और कभी कोई अव्यक्त वेदना उसी चेहरे पर राग बिखेर रही है। माँ के कुछ ना कहने पर भी वो समझ गई कि वो उससे रुष्ट है। अम्मा, तुम्हें मुझ पर विश्वास है या लोगों की बदकही पर? अन्नपूर्णा उस अप्रत्याशित मुंहफट प्रश्न से चौंक उठी थी। क्यों क्यों पूछ रही है तू? इसलिए अम्मा, उसने हंसकर कहा, संसार में कुछ चेहरे ऐसे भी होते हैं जो एकदम झकाझक आईना ही बने रहते हैं। तुम्हारा चेहरा भी वैसा ही है। कोई ऐसा व्यक्ति आ जाए जिसे तुम पसंद नहीं करती तो फौरन तुम्हारा चेहरा तुम्हारे मन की चुगली खा देता है। रुष्ट हो तब भी और तुष्ट हो तब भी। मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे नाराज़ हो और ये भी जानती हूँ कि तुम क्यों नाराज़ हो। देखो अम्मा, उसने फिर रामायण पढ़ने का उपक्रम करती अम्मा के हाथ से रामायण बंद कर अपनी गोदी में धर लिया था। तुम्हें मेरा बिरजू के साथ घूमना अच्छा नहीं लगता है ना? पर मेरा कभी कोई भाई नहीं था अम्मा। सगा भाई भी होता तो शायद मुझे इतना प्यार नहीं कर पाता। एक ना एक दिन तो भाभी उसे संसार के सब भाइयों की तरह छीन ही लेती। पर मेरा ये मस्त मौला भाई मुझे अंत तक इतना ही प्यार देता रहेगा, ये मैं जानती हूँ।
अन्नपूर्णा के हृदय पर धरा कोई भारी पत्थर जैसे स्वयं ही हट गया। अपने ओछेपन की अभिज्ञता उसे आत्मग्लानि से क्षुब्ध कर उठी। छी छी, कैसी नीच बात आ गई थी उसके मन में। तुम ही सोचो अम्मा, उस अभागे का है ही कौन? न माँ का प्यार मिला, न बाप का अनुशासन। मौसी ने पाला, पर केवल कर्तव्य मानकर। मैं तो सोचती हूँ अम्मा, जब कोई अपना अपराध स्वीकार कर लेता है तो वो अपराधी नहीं रहता। स्वयं भगवान तो उसकी बेड़ियाँ काट ही देता है, भले ही कानून न काटे। तो क्या उसने तेरे सामने अपना अपराध स्वीकार कर लिया है? माँ के सात्विक की नथने फड़फड़ा रहे थे। उसने गिरुआ की हत्या नहीं की अम्मा। उसने उत्तेजित होकर अन्नपूर्णा की बाह पकड़ ली। गिरुआ सचमुच ही भंवर में फंसकर डूब गया था। बिरजू तो अपनी जान की परवाह न कर उसे खींचकर किनारे तक भी लाया था। और लच्छू भंडारी की बारह साल की बेटी, उसने भी क्या खुद ही पहाड़ से कूदकर जान दे दी? व्यंग से अम्मा के होंठ टेढ़े हो गए थे। कालिंदी फिर बिना माँ की ओर देख स्वगत ही कैफियत देती बड़बड़ाने लगी। कठिन परिस्थितियों में तो ऋषि मुनि भी विवेक खो बैठते हैं। वो क्षण भी शायद उसके चरम उन्माद का क्षण था। छी छी कालिंदी, तू मेरी बेटी होकर भी ऐसे जघन्य अपराध को पागलपन कह रही है। मैं तो अब अपने घर के गिलास में उसे कभी चाय भी नहीं दे सकती, भले ही कोढ़ी को दे दूं, पर चाय पीने वो आया ही कहाँ। दूसरे ही दिन तो वो अपने मुकदमे का फैसला स्वयं सुना नतमस्तक मृत्युदंड स्वीकार कर चुका था। इधर दिल्ली से आई डाक में फिर उसे वही विदेशी मोहर लगा लिफाफा मिल गया। अच्छा था जो डाकिया उसे ही डाक थमा गया था। अम्मा मामी या मामा होते तो क्या उस लिफाफे की कोई कैफियत दे पाती? अपने कमरे में जाकर उसे बिना पढ़े ही उसके टुकड़े टुकड़े कर पर्स में डाल लिए थे। घूमने जाएगी तो दूर फेंक आएगी। क्यों वो ऐसे उसके पीछे हाथ धोकर पड़ गया था? वो लौटी तो सरोज उसकी खिड़की खुली देखकर भागकर आ गई। तुम अस्पताल गई थी ना दीदी? बाप रे, गजब की हिम्मत है तुम में। बगल के भट्ट जी कंपाउंडर बता रहे थे, अस्पताल वाले पोस्टमार्टम कर भेजा कलेजा फेफड़ा सब निकाल कर रख लेते हैं। जानती हो दीदी, मुझे बड़ा डर लग रहा है। तुम्हारे पास सो जाऊं दीदी, कहीं बिरजुआ भूत बनकर हमारे पीछे ना पड़ जाए। उस दिन हम दोनों उसी की जीप में तो आई थी। सोने रात को आ जाऊं? आ जाना। पर कितनी मूर्ख है तू सरोज, पढ़ी लिखी होकर भी भूत प्रेत में विश्वास करती है। और नहीं तो क्या। जानती हो, मेरी मौसेरी बहन उमा को ससुराल वालों ने बड़ा सताया था। पहली जचकी में ही वो मर गई थी बेचारी। उसके लड़के को जिठानी ही पाल रही थी। पाल क्या रही थी, तिल तिल घुला कर मार रही थी। फिर सुना उमा रोज रात को आती है और बच्चा उसे छीन दूध पिलाती है, उसे अपना कंकाल नचा नचा कर डराती है। दांती लग जाती थी उसकी, हाथ पैर ऐंठ मुंह से झाग निकालने लगती थी। मिर्गी होगी मूर्ख।
मिर्गी होगी? सरोज मुंह बिचका कर फिर चालू हो गई थी। मैंने अपनी आंखों से देखा है, हु बहु उमा की आवाज़ में ऐसी ऐसी गालियां देने लगती अपनी जिठानी दया को कि पूछो मत। फिर कहीं गया जाकर शांति करवाई, तब ठीक हुई। हाय कहीं बिरजुआ भी हमें ना खींचने लगे। चुप कर सरोज, मेरे सामने ऐसी बातें मत कर। सरोज सहम कर चली गई, पर रात ही को फिर अपनी तकिया रजाई लेकर उपस्थित हो गई थी। बत्ती बुझाकर कालिंदी सोने लगी तो सरोज अपने पलंग से कूद कर उससे लिपट गई। दीदी, मैं तुम्हें कुछ बताने ही आज आई हूँ। बिना कुछ पूछे ही कालिंदी ने उसकी ओर दृष्टि उठाई। सुना है वे मुझे लेने आने वाले हैं। कौन? कल दिल्ली से बद्री मामा आए हैं, उन्हीं के पड़ोस में तो मेरी ससुराल है। कह रहे थे माँ बेटे में खूब जमकर बहस हुई है। क्यों, तेरे पति तो विदेश में थे ना? आजकल दिल्ली आए हैं, मेरी ननद का ब्याह है। उन्होंने कहा मुझे भी बुलाएं तो मेरी सास ने चीख कर कहा एक बार पैर रखा तो ससुर को खा गई, अब आएगी तो पता नहीं किसे निकलेगी। तब इन्होंने कहा अच्छा होता इजा इस बार तुझे निकल लेती तो झगड़ा ही मिट जाता। मैं उसे लाऊंगा, हम दोनों किसी होटल में रह लेंगे। सात दिन बाद तो मुझे जाना ही है, इस बार मैं उसे लेकर ही जाऊंगा। मामा बता रहे थे माँ बेटे इतनी ज़ोर ज़ोर से चीखे कि पूरा मोहल्ला जुट गया। तू खुश है सरोज? डर नहीं लगता वहाँ जाने में? डर कैसा, यहाँ सबके ताने सुन सुन कर आघा गई हूँ दीदी। भाभी घर का सारा काम ही मुझ पर नहीं छोड़ती। सवा साल के बेटे को भी मेरी गोद में पटक बीटी करने चली जाती है। सुबह से घर भर की झाड़ू बुहारी, कपड़े धोना, खाना पकाना, उस पर बाबू का गुस्सा तो देखा ही है तुमने। उस बार तुम्हारे साथ मंदिर गई और लौटने में देर हुई तो तीन दिन तक अबोला लगाकर बैठ गए, एक बात भी नहीं की। और विदेश जाकर देखा कि पति ने तेरे लिए किसी विदेशी मेम का तोहफा रखा है तब। आजकल यही तो हो रहा है सरोज, सोच समझ कर जाना। नहीं, ये ऐसा कभी नहीं कर सकते। उसका दृढ़ स्वर सुन कालिंदी ने उसके भोले कमनीय चेहरे को देखा। खुली खिड़की से चतुर्दशी की धौत चंद्रिका स्नात उसका पीला चेहरा किसी बच्ची का सा लग रहा था। अस्पष्ट आलोक में उसके नाक के हीरे की लौंग झक झक चमक रही थी। कैसी भव्य दृढ़ता थी उसके निर्भीक चेहरे में। पति पर कैसा अटूट विश्वास, उस पति पर जो माँ के कहने पर निरपराध स्त्री को मायके पटक इतने दिनों किसी निस्सीम शून्यता में विलीन हो गया था। यदि अब उस भोली लड़की का विश्वास आहत हुआ तो क्या वो जीवन भर उस आघात से उभर पाएगी? मैं कहती थी ना दीदी, बाबा की भभूत क्या हर किसी को मिलती है? देख लेना एक दिन तुम। चुप कर सरोज। उसने उसे इतनी जोर से झिड़का कि वो सहम कर चुप हो गई।
दूसरे दिन सुबह ही दोनों को मामी अपने साथ जाखन देवी के मंदिर में दिया जलाने ले गईं तो सरोज हिचकिचा रही थी। बाबू से पूछा हूँ, मामी, कहीं भाभी नाराज़ ना हो। अरे अभी तो तेरे यहाँ सब सो रहे होंगे, हम अभी आ जाएंगे, आज तो इतवार है ना, तेरी भाभी को कॉलेज तो जाना नहीं है। पक्की सड़क के नीचे बने जाखन देवी के मंदिर में कालिंदी कई बार माँ के साथ गई थी। आज वर्षों बाद वहाँ गई तो लगा मंदिर ज्यों का त्यों धरा है, जरा भी नहीं बदला। सकरे द्वार से तीनों सर झुकाकर अंदर गईं तो देवी की सिंदूर पुती मूर्ति के सामने कतार की कतार में निष्कंप प्रदीप जल रहे थे। आटे के नन्हे नन्हे प्रदीपों में जल रही एक भी घृत ज्योति नहीं बुझी थी। घुटनों के बल बैठ आंखें मूंदे सरोज न जाने क्या क्या मांग रही थी। पति गृह को पुनः प्रस्थान। उस सरला का सहज विश्वास देख कालिंदी को हंसी भी आ रही थी। इतना अपमान, इतनी अवज्ञा सहकर भी वो फिर वहीं जाना चाह रही थी जहां उसके शिखंडी सहचर ने एक बार भी उसका पक्ष नहीं लिया था। कहाँ मुक्त हुई है नारी? क्या भारतीय नारी जीवन के अधिकांश अंगों में सदा पुरुषाश्रित ही रहेगी? वो क्यों कभी काली कराली चंडिका नहीं बन पाती? क्यों चंडिका बन शिव को भी पैरों तले रौंदने में सक्षम नहीं बन पाती? कहाँ विलीन हो गई है रुद्राणी, दस प्रहरण धारिणी? क्या हम लक्ष्मी को सदा विष्णु के चरणों में ही बैठी देखते रहेंगे? हम भले ही नारी स्वाधीनता और प्रगति का मिथ्या प्रचार करते न थकें, भले ही हमारा संविधान कहे कि उसने अबला को सबला बना दिया है, अब नारी को कैसा भय और कैसा संशय? पर नारी आज भी उतनी ही विवश है, उतनी ही असहाय। कालिंदी बार बार आंखें मूंदे अडिग बैठी सरोज को देख रही थी। देवी से वो न जाने क्या क्या मांग रही थी। उसे लग रहा था कि पहाड़ की समाज रचना में भले अनेक क्रांतिकारी परिवर्तन हुए हों, नारी की मूल भूमिका आज भी वही है, पुरुष आश्रिता, पुरुष परायणा। यदि वो पति के आश्रय में है तो समाज उसे अनायास मान्यता दे देता है, भले ही उसका पति कामी हो, कुटिल हो, कुकर्मी हो, कुबुद्धि हो, किंतु यदि वो पति के साहचर्य से वंचित है तो वो बलि का बकरा है, उसका मांस कोई भी खा ले, क्या दोष। मामी विग्रह पूजा कर निकल कर प्रदक्षिणा में घूमने लगी। सरोज अभी भी उसी मुद्रा में हाथ जोड़े बैठी थी। क्या क्या मांगेगी अब? चल बाहर निकल, बहुत मांग चुकी सरोज। अधैर्य से कालिंदी ने उसे पुकारा। मंदिर के उसी चौखट पर खड़ी कालिंदी ने उसी क्षण अपना निश्चय ले लिया था। वो सरोज को इस बार अपने साथ ले जाएगी। अल्मोड़े के संकीर्ण समाज में रहकर वो एक दिन असमय ही वैराग्नी बन उठेगी। एक वक्त का खाना, मंदिरों की असंख्य परिक्रमाएं और पहाड़ आ गए किसी संत महाराज के प्रवचन या फिर भागवत सप्ताह की नीरस दिनचर्या।
पढ़ी लिखी सरोज के लिए वो कोई नौकरी तो जुटा ही लेगी। यद्यपि उसके क्रोधी सन की पिता अड़ंगा अवश्य लगाएंगे। सारा मोहल्ला उन्हें दुर्वासा कहता था। कोई नहीं मिला तो हवा से ही लड़ने लगते। सरोज की भाभी को भी शायद उसका प्रस्ताव मान्य ना हो। सहसा सदा के लिए मायके आई ननद तो उसके लिए सोने का अंडा देने वाली बत्तख बन गई थी। बर्तन मलने से लेकर दुधमुहे भतीजे को संभालना सब उसी के जिम्मे था। पर सरोज, वो क्या अपने ससुराल की तीन दिन की भिश्ती किसी बादशाहत को कभी भूल पाएगी? अभी भी उसका सजीला दूल्हा आकर तर्जनी उठा दे तो वो उसके पीछे पीछे चल देगी। हुआ भी यही था। इतवार के दिन वो नित्य वसंत मामा के यहाँ जाकर उनके घर की सफाई करती थी। वो जाने को तैयार हो ही रही थी कि सरोज भाग कर आई और उसे हाथ पकड़कर भीतर खींच ले गई। उत्तेजना से वो बुरी तरह हाँफ रही थी। जानती हो दीदी, वे आ गए हैं। कौन? कालिंदी ने अनजान बनकर पूछा। वही और कौन? मैंने पर्दे से झांक कर देखा, वे बाबू के पैर छूने झुके और मैंने पहचान लिया। पिछवाड़े की खिड़की से कूदकर सीधी तुम्हारे पास भाग आई हूँ। हाय मैं मर गई, देखो मेरा कलेजा अभी भी धड़क रहा है। तेरा कलेजा तो हमेशा ही धड़कता रहता है सरोज, इसमें पिछवाड़े की खिड़की से कूदने की कौन सी आफत आ गई थी? मजाक छोड़ो दीदी, तुम मेरे बाबू को नहीं जानती क्या? जरूर कोई अड़ंगा लगा देंगे। मुझे सारा डर भाभी का है, वो तो अच्छा है घर पर नहीं है, कॉलेज गई हैं। क्यों, भाभी क्या कर लेंगी? क्या नहीं कर लेंगी ये पूछो दीदी। मैं चली गई तो उन्हें बिना दाम की भन मजुआ मतलब बर्तन मलने वाली कहाँ मिलेगी? तुम जाओ दीदी प्लीज़। वो उसे रुआसी होकर ठेलने लगी। पागल हो गई है क्या? मैं वहाँ जाकर क्या करूँगी? मैंने तो दूल्हे को कभी देखा भी नहीं है। तू खुद क्यों नहीं जाती? जाकर साफ साफ कह दे कि हाँ मैं चलूँगी बस। मैं क्या तुम्हारी सी हिम्मती हूँ दीदी? उसकी शरबती आंखों में व्यवस्था के आंसू छलक आए। मैं तो उनके सामने कभी बात भी नहीं कर पाती हूँ, हकलाने लगती हूँ। क्या बात है सरोज, इतनी घबराई हुई क्यों लग रही है? शीला पर्दा खोलकर खड़ी हो गई। देखो तो मामी इसका पागलपन, कालिंदी ने हंसकर कहा। चल उठ, मैं चलती हूँ तेरे साथ, अभी फैसला कराती हूँ। कैसा फैसला? आखिर क्या हुआ री चढ़ी? शीला आश्चर्य से मुंह लटकाए खड़ी सरोज को देख रही थी। इसका दूल्हा इसे लेने आया है मामी। अरे वाह, ये तो बड़ी अच्छी खबर है, इसमें रोने की क्या बात आ पड़ी? क्या तू उसके साथ नहीं जाना चाहती? नहीं मामी, ये जाना चाहती है, पर डर रही है कि कहीं इसके बाबू और भाभी भांजी ना मार दें। उठ चल हमारे साथ। शीला ने उसका हाथ पकड़कर खींच लिया। देखूं कौन रोकता है तुझे। दो दो व्यक्त संपन्ना महिलाओं को सरोज के साथ आते देख वो पाहुना चौंका। कहीं उसे सबक सिखाने तो सरोज अपनी महिला फौज लेकर नहीं आई है। वो सकपका कर खड़ा हो गया और उसने दोनों हाथ जोड़ दिए। सरोज का दूल्हा वास्तव में ठसकेदार था। हाथ की ओमेगा घड़ी से लेकर पैर के जूतों की चमक तक में कहीं कोई त्रुटि नहीं थी। गोल गोरे चेहरे पर ना कोई कुटिल रेखा, ना निर्दोष हंसी में कोई भ्रामक छलना।
मैं इन्हें लेने आया हूँ, उसने हंसकर कहा तो शीला मुग्ध हो गई। उसने कह तो दिया, पर सरोज के क्रोधी पिता के तेवर देखकर सहम गई। लग रहा था उनके आने से पूर्व ससुर दामाद का वार्तालाप बहुत सुविधा का नहीं चल रहा था। सरोज के बाबू का चेहरा तमतमा रहा था और क्रोध के उसी प्रचंड वेग से क्षीण सफ़ेद मूछे टिड्डी के पारदर्शी पंखों से निरंतर कांप रही थीं। उन्होंने शीला की उस अनाधिकार चेष्टा की धज्जियां उड़ा सिर झुकाए खड़ी पुत्री को चीर कर रख दिया। तुझसे किसने कहा था यहाँ आने को? ये मर्दों की बातें हैं और ये छाजा मतलब बैठक भी मर्दों की है। स्पष्ट था कि शीला और कालिंदी का वहाँ आना सर्वथा नीति विरुद्ध था। खिसिया कर दोनों ही जाने को उद्यत हुई, पर फिर न जाने क्या सोचकर कालिंदी तनकर खड़ी हो गई। रुको मामी, छाजा भले ही मर्दों का हो, प्रश्न एक लड़की के जीवन का है, उसकी सही वकालत भी हम ही कर सकती हैं, मर्द नहीं। फिर वह सरोज के दूल्हे से अभिमुख होकर कहने लगी, मेरा नाम कालिंदी है, मैं सरोज की सहेली हूँ और ये मेरी शीला मामी हैं। हम दोनों ही अच्छी तरह जानती हैं कि सरोज आप ही के साथ रहना चाहती है, मायके में नहीं। किसने कहा? क्रोधी बुढ़ा ऐसी तेजी से उछला जैसे उचक कर कालिंदी के कंधे पर जा बैठेगा। कौन कहता है वो मायके में नहीं रहना चाहती? कौन सी कसर रखी है मैंने? पढ़ाया लिखाया है, कभी कहीं आने जाने पर रोक टोक नहीं धरी, फिर भी ये उनके वहाँ जाना चाहती है जिन्होंने मुझे बीच बाजार में नंगा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। कालिंदी ने जैसे उनकी बात ही नहीं सुनी। वो एकाएक तन कर नवागंतुक अतिथि के सामने खड़ी हो गई थी। सुनिए, क्या आप सचमुच ही सरोज को अपने साथ ले जाने के लिए आए हैं? जी हाँ, पर क्षमा करें, मैं आपको ठीक से पहचान नहीं पा रहा हूँ। उसने कहा तो हंस पड़ी, और वो मुक्तोज्ज्वल हंसी भला संसार के किस पुरुष को नहीं बांध सकती थी। आप मुझे पहचानेंगे भी कैसे? ना पहले कभी आपने मुझे देखा है, ना मैंने आपको। सरोज मेरी सहेली है और हम पड़ोसी भी हैं। मेरा नाम कालिंदी है। सुनिए, सरोज आपके साथ ही जाना चाहती है, ये मैं जानती हूँ। कोई कुछ भी कहे, आप किसी की बात ना सुने, अपने मुंह से शायद ये कभी आपसे कुछ नहीं कह पाएगी। कृतज्ञ विस्मय विमुग्ध दृष्टि से वो कालिंदी के पार्श्व में सिर झुकाए सरोज को पहली बार देख रहा था। पांडुर चेहरे को रक्ताल्पता ने विवर्ण भले ही बना दिया हो, भोली लजीली चितवन से लेकर चिड़िया के चंचु से नन्हे अधरों की बनावट में अभी भी अक्षत कौमारे का वही चुंबकीय आकर्षण था जो उसे तीन ही दिन के साहचर्य में उसका दासानुदास बना गया था।
तीखी नाक पर चमकती हीरे की इसी लौंग में तो एक बार उसके कंठ की जनेऊ उलझ गई थी और कितनी जोर से हंसने लगे थे दोनों। उस सरस क्षण में विष घोलने बंद दरवाज़ा थपथपाते आ टपकी अम्मा ने कैसे सब गुड़ गोबर कर दिया था। यह कोई तरीका है हंसने का? घर मेहमानों से भरा है, कोई सुनेगा तो क्या कहेगा कि कैसी बेहया बहू आई है जो आधी रात को ऐसे ठहाके लगा रही है। आज उन रसीले अधरों का सामीप्य उसके धड़कते हृदय को बार बार जिह्वाग्र पर लिए आ रहा था। जी में आ रहा था वहीं उसे टप से उठाकर मुंह में धर ले। इतनी सुंदर क्या वो पहले भी थी? नहीं। सरोज के पिता का कठोर स्वर सहसा हथौड़े की चोट सा बज उसके अधीर उत्साह को ठंडा कर गया। ये एक बार वहाँ गई तो कभी जिंदा नहीं लौटेगी, ये मुझे पता है। कितना अपमान सहा है मैंने इसके लिए, कैसे कैसे तानों से मुझे बींधा है समाज ने। लोगों ने मेरी ही लड़की को बदनाम किया कि कोई खोट होगा लड़की में, तभी तो पटक गए। इतनी सी बात में कोई बहू को मायके नहीं पटक जाता। मैं पूछता हूँ, क्या इसने अपने ससुर को जहर दिया था या उनका गला घोंटा था? सरोज भयचकित दृष्टि से उग्र पिता के तमतमाए चेहरे को देख रही थी, कभी सिर झुकाए खड़े पति को। देखिए, अब जो हो गया उसे भूल जाइए। सरोज इनके साथ जाना चाहती है, वो बालिग है, आप उसे नहीं रोक सकते। वहीं पर खड़ी शीला आश्चर्य से उसे देखने लगी। ये शांत लड़की तो कभी किसी झगड़े में ऐसे दखल नहीं देती थी। चढ़ी, चल हम घर चलें, तेरे मामा आ गए होंगे। उसने धीमे से कालिंदी का हाथ पकड़कर खींचा। नहीं, तुम जाओ मामी, मैं थोड़ी देर में आऊँगी। तभी पिता के सामने सदा पीपल के पत्ते सी थरथराने वाली संकोची सरोज गजब कर बैठी। वो वन्य हिरनी सी छलांग लगा एक पल में सिर झुकाए पति के पास जाकर खड़ी हो गई। मैं अभी चलूंगी आपके साथ, यहाँ एक पल भी नहीं रहूंगी। सहसा पुत्री का रौद्र रूप देख उसके पिता भी सहम गए। कैसी बातें कर रही है चेली, हम क्या तेरे दुश्मन हैं जो तू बृहस्पति के दिन मायके से जाएगी? अरे बीपे के दिन मायका छोड़ कर गई पार्वती भी कभी मायके नहीं लौट पाई थी। उनका गला रुंध गया। मैं भी तेरे ही भले के लिए कह रहा था पगली, तू भी तो पढ़ती रहती है अखबारों में। आजकल ससुराल वाले ऐसे ही फुसला कर ले जाते हैं कि बाप को जली बेटी की लाश भी नसीब नहीं होती। पुत्री का संभावित वियोग उन्हें सचमुच ही बुरी तरह विचलित कर गया था। उनकी सफ़ेद मूछें कांपती होठों के साथ साथ कांपने लगी थीं। मुझे माफ़ कर दो बेटा, इस बार वे सहसा दीनहीन याचक बने दोनों हाथ बांधे दामाद के सामने खड़े हो गए। मेरा दिमाग कभी कभी मेरा उच्च रक्तचाप खराब कर जाता है। क्या करूं, एक तो लोगों की बातें सुनते सुनते थक गया हूँ। किसी हितैषी इष्ट मित्र की बात का भी मैं अब विश्वास नहीं कर पाता। तुम्हारी चीज़ है, तुम्हारा पूरा हक है इसे ले जाने का, पर आज नहीं, एक दिन का समय और दे दो। आखिर यही तो द्विरागमन है इसका। ऐसे अवसर पर तो पहाड़ का दरिद्र बाप भी अपनी बेटी को बिना पांच बर्तन, नया जोड़ा, पकवान, मिठाई के विदा नहीं करता।
दूसरे दिन डेढ़ बजे की बस से बड़े आडंबर से सही सरोज पितृगृह से विदा हुई। दूसरे दिन डेढ़ बजे की बस से बिना आडंबर के ही सही सरोज पितृगृह से विदा हुई थी। कालिंदी ही उसे तैयार करने आई है देख सरोज की भाभी का मुंह लटक गया था। क्या वो नहीं तैयार कर सकती थी सरोज को? अल्मोड़ा में जहाँ किसी कन्या का विवाह होता, उस घर की बहू बेटियां बड़े आग्रह से ही उसे कन्या को सजाने बुला ले जाती। एक तो सरोज की नलिन बोज्जियू मतलब भाभी के पास आंखों को बनाने की तूलिका से लेकर नाखून रगड़ने की लाली तक विदेशी थी। वो अपनी मंजूषा परम औदार्य से साथ लेकर जाती और सौभाग्य कांक्षणी कन्या का रूप ही ऐसे आपाद मस्तक बदल डालती कि एक क्या दस दस नौशे झूम उठें। देखते ही देखते घर भर की बहू बेटियां उसे घेर कर बैठ जाती, जैसे मदारी तमाशा दिखा रहा हो। ओ नलिन बोज्जू, थोड़ा हमें भी, थोड़ा हमें भी। चल हट, ये क्या कोई मेहंदी है जो दुल्हन के साथ साथ सारी हथेलियां रचा दूं? वो बड़े गर्व से मुस्कुरा कर कहती, वो तो हर बार बेचारे नानदा मेरे लिए विदेश से ले आते हैं, यहाँ ऐसी चीज़ें थोड़े ना मिलती हैं। इस बार दो नाइटी भी लाए हैं, कार्डिगन तो सात हो गए हैं मेरे पास, कान के दो बुंदे भी लाए हैं, देखना कल बारात में पहन कर आऊँगी, ठीक वैसे ही जैसे मार्गरेट थैचर पहन कर आती हैं टीवी में। बेचारी भोली पहाड़ी लड़कियों का मुंह आश्चर्य से खुला ही रह जाता। कैसी भाग्यशालिनी थी नलिन बोज्जू। एक दिन सरोज भी उन अप्सरा दुर्लभ कर्ण फूलों को मांगने की धृष्टता कर बैठी थी। उस बेचारी का गहना तो उसकी खुसट सास ने दबाकर धर लिया था। मेरी क्या, मैं तो दे दूंगी, पर पहन कर दिखाओगी किसे? तुम्हें रखने वाला अब क्या कभी हिंदुस्तान लौटेगा? मेरे नानदा कहते हैं वहाँ कोई भी हिंदुस्तानी सच्चे अर्थ में ब्रह्मचारी नहीं रह सकता। बीच खूच कान में जनेऊ डालकर एकाध जनानी बोटी चबा ही लेता है। तुम्हारे नानदा भी। उस दिन कभी ना बोलने वाली सरोज ने भी जवानी टक्कर दे दी थी। भाभी का वो कुंवारा महंगा भाई वर्षों से विदेश में था। ना जाने कितनी बार वो सरोज के रिश्ते के लिए भाभी के पैर पकड़ चुका था, पर जिस ग्रह में बेटी दी हो उस ग्रह से क्या कभी कोई पहाड़ी संस्कारी गृहस्वामी बहू ला सकता था? उस पर सुंदरी ननद ने अहंकारी नलिन का, जो आज तक अपने को पहाड़ की अप्सरा समझती थी, समस्त गर्व चूर्ण कर दिया था। नहीं रे नानदा, वो तेरे लिए एकदम अनमेल जोड़ी सिद्ध होगी। तू ठहरा साहबी तौर तरीके वाला, वो तो ठीक से अंग्रेजी भी नहीं बोल पाती, एमए कर लिया है तो क्या हुआ? स्वयं उसे अपने नैनीताल के रैमनी कॉन्वेंट की प्राक्तन छात्रा होने का बड़ा घमंड था। चाहे वहाँ उसकी प्रारंभिक शिक्षा का एक वर्ष भी पूरा नहीं हो पाया था कि पिता की बदली उत्तरकाशी हो गई थी, पर उसकी जिह्वा में सरस्वती तो पहले पहल काला झब्बाधारी गोरी नर्स ने ही अंकित की थी।
जो हो।
आज उसी सरोज के सुदर्शन दूल्हे को देखा तो कलेजे पर केवटा सांप लौट गया। कैसा बांका जवान था। एक उसका पति था बोदा ब्रह्मदत्त, जैसा ही नीरस नाम वैसा ही स्वभाव। जब देखो तब पलंग पर पड़े फुअड़ अंदाज में दोनों पैर एक दूसरे से बांधे झूला सा झूलता। न ढंग से कपड़े ही पहनने का सहूर था, न सभ्य समाज में उठने बैठने का। आधुनिका पत्नी को प्रसन्न करने कभी दबे स्वर में उसे डार्लिंग अवश्य कह डालता, पर उसी क्षण बरामदे में टहलते पिता पर नजर पड़ जाती या सरोज की झलक दिख जाती तो ऐसे जीभ काट लेता जैसे बुजुर्गों की उपस्थिति में पत्नी को माँ बहन की गाली दे दी हो। और एक ये सरोज थी जिसने अंधी होकर भी बटेर को फांसी लिया था। सरोज तैयार होकर बाहर निकली और झुककर उसने पिता के पैर छुए तो उन्होंने उसके सिर पर हाथ फेरा। मुंह से बोल कुछ नहीं पाए। पुत्री की इस विदा का क्षण उन्हें पहली विदा के क्षण से भी अधिक दुर्वह लग रहा था। कालिंदी ने उसकी लाल बनारसी साड़ी का नन्हा सा घूंघट निकाल दिया था। पतली नाक की गढ़न पर हीरे की कनी रह रह कर दमक रही थी। पति के साथ ससुराल जाने का उल्लास गोरे चेहरे पर अंग राग बनकर बिखर गया था। देशी विदेशी किसी भी सज्जा की गुंजाइश ही कहाँ थी। जाने कब स्कूल में कालिंदी ने पद्म गरिमा में एक कविता पढ़ी थी, वही जैसे साकार मूर्तिमान खड़ी थी। रंग लाल रूप लाल अधर अधिक लाल, द्रगन बीच कोरे लाल डोरे लाल झलकें। मोहल्ले भर की भीड़ उसे विदा देने द्वार घेरे खड़ी थी। कालिंदी चुपचाप भीतर चली गई। उसने देखा तखत पर सरोज के बाबू चुपचाप अकेले बैठे हैं। अरे कक्का, सरोज जा रही है और आप यहाँ बैठे हैं, इतने उदास क्यों हैं? अब तो इतना सुंदर दामाद घुटने टेक नाक रगड़ आपकी सरोज को ले जा रहा है। जानता हूँ, जानता हूँ, उन्होंने करुण हंसी हंसकर कहा, इसी से तो डर रहा हूँ। हमारे पहाड़ में कहावत है ना कि बहुत हंसने के बाद बहुत रोना भी पड़ता है। डरा मन है मेरा, एक बार धोखा खा चुका हूँ, तब भी इन लोगों ने हमें पान के पत्ते सा ही फेरा था। हमारे पहाड़ में जब कन्या विदा हो जाती है तो अंतिम गीत गाया जाता है, जोहरा गीत। सुना है कभी? आज लग रहा है कहीं दूर छिपी सरोज की ईजा वही गीत गा रही है। कोयेऊ जोहरा हारि आयो, कोयेऊ जोहरा जीत लायो, जनक जोहरा हारि आयो, दशरथ जोहरा जीत लायो। कोई जुआ जीत आया है और कोई हार आया है। आज सचमुच मैं बुरी तरह हार गया हूँ बेटी। सोचा था उन अन्यायियों की देहरी अब सरोज को प्राण रहते लांघने नहीं दूंगा। शिखा में गांठ लगाकर ब्राह्मण की शपथ खाई थी मैंने, पर आज मेरी ही बेटी मेरी शिखा की गांठ खोल गई।
छी, कैसी बात कर रहे हैं आप? आपको तो खुश होना चाहिए। कैसे खुश हो सकता हूँ मैं? पति के सामने वो जन्मदाता जनक को नीचा दिखा गई। कौन सा सुख नहीं दिया था हमने उसे? हो सकता है आपने अपनी सामर्थ्यानुसार उसे सब सुख दिया हो, आज़ादी दी हो, पर ना वो पूरी तरह सुखी थी ना आज़ाद। अच्छा, तो आपको हमारे घर की जानकारी हमसे कुछ ज़्यादा ही है, क्यों? ये तो बड़ी अच्छी बात है। व्यंग से अपने पतले क्रूर होठों को तिर्यक कर हंसती नलिनी ने कहा। ना जाने कब से पर्दे की ओट में खड़ी वो सब सुन रही थी। देखिए, फिर वो ससुर की ओर बड़ी अवज्ञा से पीठ फेर कर कालिंदी के सामने तनकर खड़ी हो गई। जहाँ तक मुझे पता है आपका हमारा कोई दूर का दस दिनी बिरादरी रिश्ता भी नहीं है, और मैं सोचती हूँ ऐसे में आपका हमारे यहाँ ऐसे बिन बुलाए आना एकदम उचित नहीं था। हमारी घरेलू समस्या थी, हम खुद सुलझा लेते। आपने सरोज को न भड़काया होता तो क्या उसकी ये हिम्मत होती? कैसी हिम्मत? अपने पति के साथ जाने की? कालिंदी का तीखा स्वर बाहर तक चला गया। आप सब जानते हैं कि सरोज अपने पति के साथ जाना चाहती थी, किसी ने उसे नहीं भड़काया। रही आपकी हमारी बिरादरी रिश्ते की बात, सो रिश्ता केवल रक्त मांस का ही नहीं होता, एक रिश्ता और भी होता है बिना रक्त मांस का, और कभी-कभी ये रिश्ता पहले रिश्ते से भी अधिक निस्वार्थ होता है, अधिक मजबूत। मेरा सरोज का यही रिश्ता था। फिर बिना उसका प्रत्युत्तर की प्रतीक्षा किए वो तीर सी बाहर निकल गई थी। दोनों घरों के बीच हाथ भर का ही तो व्यवधान था। बरामदे में बैठे मामा अखबार पढ़ रहे थे। उन्होंने एक बार आंखें उठाकर उसे देखा, फिर अखबार तान लिया। अन्नपूर्णा के रुष्ट मुख मुद्रा देख वो समझ गई उसने सब बातें सुन ली हैं। मामी धूप में सूख रहे धनिया को अकारण ही बीनने का उपक्रम करने लगी। किसी ने उससे ना कुछ पूछा ना वो बोली। कमरे में जाकर धड़ाम से द्वार बंद कर चुपचाप पलंग पर लेट गई। सरोज का अभाव उसे पहली बार बुरी तरह खटका। उसे लगा वो सर्वथा परित्यक्ता और अकेली रह गई है। पहले वर्षों की प्रिय सखी माधवी छूटी और अब संक्षिप्त परिचय में ही अत्यंत प्रिय बन उठी दूसरी सरला सहचरी सरोज। न वो अब किसी पर पूर्णतया निर्भरी रह गई है, न पूर्णतया स्वाधीन। उसे इतनी भी स्वतंत्रता नहीं रही कि वो अन्याय के प्रति अपना स्वतंत्र मत प्रकट कर सके। आखिर कौन सा ऐसा अपराध हो गया था उससे जो घर भर ने उसे अबोला लगा लिया है? दिन भर वो बिना कुछ खाए पिए कमरे में पड़ी रही। मामी के बार बार बुलाने पर भी जब वो नहीं उठी तो मामा ही न जाने कब दबे पांव आकर उसके सिरहाने खड़े हो गए थे। दीवार की ओर मुंह किए कालिंदी ने उनके आने की आहट नहीं सुनी। क्या बात है चढ़ी? स्नेह विगलित कर स्पर्श ने उसे चौंका दिया।
सरोज के जाने का बहुत बुरा लग रहा है क्या? चल उठ, खाना खा ले, सब तेरे लिए रुके हैं। वो चुपचाप उठी और बिना किसी से बोले एक दो और खाकर फिर अपने कमरे में चली गई। सरोज ने दिल्ली जाकर उसे पत्र लिखने में विलंब नहीं किया। पत्र के अक्षरों को मिटा स्वयं सरोज ही जैसे मुस्कुराती उसके सामने आकर खड़ी हो गई थी। वो बेहद खुश थी। बार बार उसने एक ही बात लिखी थी, तुम्हें बता नहीं सकती दीदी, ये मुझे कितने लाड़ दुलार से सिर पर बिठाए जा रहे हैं। अपना सुख देखकर मैं कांपी जा रही हूँ, कहीं ऐसा ना हो विधाता फिर सूप उलट दे। एक तो हवाई जहाज़ के नाम से ही मेरी डर से जान निकली जा रही है, पता नहीं कैसे बैठ पाऊंगी निगोड़े जहाज़ में। तुम्हें एक खुशखबरी और दे दूँ, इन्होंने अपनी माँ से लड़ झगड़ मेरा सारा गहना धरवा लिया। यही नहीं, गहना मिलते ही उन्होंने अपने हाथों मुझे पहना ये तस्वीर खींची है, तुम्हें भेज रही हूँ। इनके पास ऐसा कैमरा है दीदी जो उसी वक्त तस्वीर खींच चट उगल देता है। कालिंदी देर तक उस तस्वीर के आनंदी चेहरे को देखती रही थी। कौन कहेगा ये वही सरोज है। कामदार लहंगे पर लाल बुंदकीदार दुपट्टा, कानों में भारी झुमके, कंठ में टीप, हाथों में चूहा दंती पहुंची, पैरों में पायजेब, ठीक जैसे दीनदयाल के प्राचीन संग्रहालय से उठाई गई किसी लजीली किशोरी की तस्वीर ही किसी ने उठाकर रख दी हो। सरोज का उल्लास फिर स्वयं कालिंदी का उल्लास बन गया था। एक दिन पहले ही सारी मनहूसियत उसके पत्र ने धो पोंछ कर बहा दी थी। शायद अब वो सरोज को कभी नहीं देख पाएगी। दिल्ली के बनावटी परिवेश, परिचितों की कुटिल प्रवंचना के बाद सरोज का सरल सानिध्य उसे पर्वत फोड़ कर निकले पहाड़ी निर्झर सा ही स्वच्छ अमृतोपम लगा था। पहले बड़ी देर तक माँ बेटी में से एक भी नहीं बोली। फिर अन्ना ने हाथ बढ़ाकर अंधेरे में कालिंदी का ललाट टटोल हथेली रख दी। क्यों री, क्या तबीयत ठीक नहीं है? कालिंदी चुप रही। अकारण ही अम्मा ने मुंह फुला लिया था, इस बात को भूली नहीं थी। देख चढ़ी, मैं जानती हूँ तुझे मेरा टोकना बुरा लगेगा, पर आज तेरा वहाँ जाना ठीक नहीं था। कौन नहीं जानता उस लड़ाका परिवार को। इसी सरोज के दादा कभी यहाँ लड़कियों के स्कूल में बेहंगी लगाकर आलू की चाट बेचते थे। एकदम दरिद्र परिवार था। इसके बाप चाचा सभी तेरे मामाओं की उतरन पहनकर बड़े हुए हैं। ब्रह्मदत्त सरकारी नौकरी में क्या आए कि हवा में उड़ अपनी औकात भूल गए। उस पर वो तीन कौड़ी की नलनी आज तुझसे क्या क्या कह गई। न तू वहाँ जाती ना हमें ये सब सुनना पड़ता। कालिंदी वैसी ही चुपचाप पड़ी रही। इस बार अम्मा ने बड़े स्नेह से उसकी पीठ पर हाथ फेरा। मैं जानती हूँ सरोज बहुत भली लड़की है, पर वो कितनी ही भली क्यों ना हो, इस परिवार का ओछापन कभी नहीं जाएगा। मैं जानती हूँ तुझे उसके बिना बुरा लगेगा। हर वक्त तो तेरी छाया बनी डोलती थी, पर एक ना एक दिन तो उसका तेरा साथ छूटता ही चढ़ी। आज देबू कह रहा था इस बार तुझे अपने ननिहाल ले चलेंगे, चलेगी? अभी सोने दो अम्मा, कल देखेंगे।
अन्नपूर्णा की ननिहाल जिस ग्राम में थी, वहाँ का मार्ग अब उतना दुर्गम नहीं था। विवाह के बाद अन्ना वहाँ फिर कभी नहीं जा पाई। मन में एक अदम्य इच्छा उसे बार बार वहाँ जाने को ठेलती थी। अभी भी उस सुंदर गांव की स्मृति उसे किसी स्वप्न स्मृति सी ही विह्वल कर उठती। कभी उसके नाना के पूर्वज कन्नौज से आए थे, नानी ने ही उन्हें बताया था। दूजे शुक्ल ब्राह्मण थे हमारे पुरखे। नानी चारों भाई बहनों को अपनी रजाई में घुसाकर अपनी प्रख्यात पूर्वजों का इतिहास सुनाती। बद्रीनाथ की यात्रा करने गर्भवती पत्नी को लेकर निकले थे। प्रकांड विद्वान तो थे ही, उतने ही सिद्ध गणक भी थे। गंगोली पहुंचे तो माणीकोट के राजा ने बड़े आदर से अपने महल में ठहराया। वहीं जोशी मठ में उनका एक अत्यंत रूपवान पुत्र हुआ, रमाकांत। वे स्वयं विद्वान ब्राह्मण थे, पर जबान तुतलाती थी, इसी से लाटो जोशी यानी गूंगे जोशी कहलाए। यही गांव उन्हें जागीर में मिला और ललौटी के नाम से प्रसिद्ध हुआ। उसी ललौटी के जोशी हैं तुम्हारे नाना। अम्मा के ममेरे भाई पिरी मामा उन्हें बस स्टैंड पर लेने आए थे। अम्मा की ननिहाल में अब वे एक ही बचे थे। वह भार नमित उस सरल निपट देहाती से व्यक्ति की दरिद्र जीर्ण वेशभूषा देख कालिंदी को विश्वास ही नहीं हुआ कि इतनी ठंड में भी कोई इतने विरल वस्त्रों में जाड़ा काट सकता है। उनके दोनों पुत्र बहुत पहले ही गांव छोड़कर जा चुके थे। न जाने कितनी बार वे अन्ना से एक बार ननिहाल आने का आग्रह कर चुके थे। कालिंदी को तो उन्होंने कभी देखा भी नहीं था। तीखी चढ़ाई पार कर वे पहुंचे तो अन्नपूर्णा ननिहाल के खंडहर को देखकर रो पड़ी। हाय, कैसी दुर्वस्था हो गई थी घर की। कौन कहेगा कभी यहाँ उसके जागीरदार नाना रहते थे। छत की बल्लियाँ वट प्ररोह सी नीचे झूल रही थीं। चूल्हे पर एक टिट्टर सी केटली में पानी खदक रहा था। तुम्हें लेने गया तो चाय का पानी चढ़ा गया था रे देवी, जिससे आते ही तुम्हें चाय तो पिला ही सकूं। अरे अन्ना, धन भाग जो आज तुम सब इतने वर्षों में अपने माला कोट मतलब ननिहाल तो आए। क्या करूं, ऐसा दरिद्र है री तेरा भाई। एक तो घर में औरत नहीं, उस पर आंखों में भी मोतियाबिंद उतर आया है। अब कभी यहाँ आँख का कैंप लगे तो ऑपरेशन करवा लूँ। क्यों, क्या धीरू गीरू नहीं आते कभी छुट्टियों में? अन्नपूर्णा ने पूछा तो वे हंसे। छुट्टियों में क्या आएंगे री बैणी, बाप को कंधा देने आ जाएं वही बहुत है, पर अब उसकी उम्मीद भी नहीं रही। आज दस साल बीत गए, कभी एक कार्ड तो डाला नहीं। सुना है दोनों भाई ऊंची नौकरी पर हैं, पर लंका में सोना है भी तो तेरे बाप का क्या। फिर उन्होंने छत की बल्ली से लटकी पोटली उतारी, विभिन्न गांठों में बंधी चाय चीनी निकाल केतली में छोड़ी और कहने लगे, सुना है वहीं किसी पंजाबी ठेकेदार की जुड़वा बेटियों से शादी कर घर भी बसा लिया है। देख तो रही है कैसी दशा हो गई है घर की। ओढ़ मिस्त्री अब मिलते नहीं, बाप दादों की थाती है, छोड़ी भी नहीं जाती। पिछले साल एक बार तो एक नागा बाबाओं के एक दल के साथ जाने की ठान ही ली थी, फिर सोचा चला गया तो मेरे मरीजों को कौन देखेगा, क्यों ऐसा बैरागी बनूं, यहीं रहकर उनकी सेवा करूं, यही तो असली बैराग है री बैणा।
प्री मामा ने कभी काशी से वैद्यकी पढ़ी थी। दूर दूर से मरीज उनसे दवा लेने आते थे, ये अन्ना जानती थी। हटो प्री दद्दा, मैं चाय बना दूँ। अन्ना और शीला दोनों चाय बनाने बैठ गईं। ठीक है ठीक है, तू ही बना, मैं ताज़ा दूध ले आऊँ, कहकर वे लोटा लेकर निकल आए। पूरे कमरे में धुएं की कड़वी महक आ रही थी, फिर भी कमरा साफ सुथरा था। पुआल के गुदगुदे गद्दे पर साफ चादर बिछी थी। देवेंद्र उसी पर लेट गया। याद है दीदी, एक बार हम तीनों भाई तेरे और अम्मा के साथ आए थे। अम्मा अपने मायके में इष्ट की पूजा देने आई थी। इसी चूल्हे पर नानी ने कैसे कैसे पकवान बनाकर हमें खिलाए थे। उन लाल चावलों की खीर का स्वाद मुझे अभी भी याद है। कितनी गोरी थी आमा। एक दिन तो नरिया ने पूछ ही दिया था, आमा तू क्या मेम है? कालिंदी घूम घूम कर पूरा घर देख आई थी। इतने बड़े घर में प्री मामा कैसे अकेले रहते होंगे? उस पर सांझ होते ही साए साए कर बहती बंशी सी बजाती देवदारी बयार, नीचे पहाड़ी गलडोलों को तोड़ती फोड़ती बह रही वेगवती पहाड़ी नदी का तीव्र स्वर। अम्मा बताती थी, कभी वहाँ दिन डूबते ही आदमखोर शेर दहाड़ गांव वालों को द्वार मूंद घर ही में नज़रबंद बनाकर रख देता था। पर प्री मामा तो जैसे सब खूंखार आदमखोरों को विजित कर चुके थे। एक हाथ में जलती मशाल और दूसरे में घुंघरू लगी लाठी लेकर वे निर्भीक हो उतार उतर जाते। खेतों की देखभाल, बाजार का सौदा सुलूफ, खाना पकाना, नौले से बड़ी बड़ी तांबे की गगरियों में पानी लाना, सब कुछ वे इसी फुर्ती से करते। लगता कोई कड़ियल जवान ही चला आ रहा है। एक हम हैं, अन्नपूर्णा शीला से कहने लगी, एक दिन भी बर्तन मलने वाली नहीं आई तो आसमान सर पर उठा लेते हैं। और एक ये हैं प्री दद्दा, मुझसे पूरे दस साल बड़े हैं, पर कमर देख मंजली अभी भी नहीं झुकी। भूतलीय वैभिन्य, बंजर भूखी जमीन, दुर्गम चट्टानों का प्राकृतिक अवरोध और प्रकृति के नित्य बदलते तेवर। कभी भरभरा कर पूरा पहाड़ी गिर गया और कभी बर्फ का खिसकता एवलांश खेत के खेत धरा में धंसा गया। फिर भी कुमाऊनी के अदम्य साहस, लगन और संयम के मूर्तिमान स्वरूप थे पेरी मामा। चौबीसों घंटे होठों पर लगी हंसी, आत्मविश्वास से दमकता चेहरा। उन्हें देख कालिंदी के जी में आ रहा था वो कुछ दिन उन्हीं के पास रहकर जीवन पर्यंत अनवरत परिश्रम करने का कठिन पाठ सीख कर कंठस्थ कर ले। सारा दिन वे अपनी सीढ़ी नुमा खेतों में जुटे रहते। ना उनके पास सिंचाई के साधन थे, ना निरंतर ढह रही दीवारों की मरम्मत का ही बाहुबल। फिर भी उनकी दंतहीन हंसी में कितना स्नेह था, कितनी सरलता। जड़ी बूटियों की उन्हें पहचान थी। उपन्यास कालिंदी की शेष कहानी सुनिए अगले व अंतिम भाग सात में।